देखे, बॉल एक्सेशनल उसने फैका है, क्योंकि ये टेरेंट जो है किसी किसी के पास होता है, लेकिन विशह ये है कि बॉल लीगल है या नहीं, ये अभी इसके उपर जो है, अभी शायद आगे डिबीट होगी, और मेरे ख्याल से ये जिस तरह से बैट्समें स्विश करता है, और मेरे बॉलिंग में ऐसा स्विश तो इसने नहीं किया या थिर्फ खाली बैट्समन को डिस्ट्रैट करने के लिए ये किया है, तो बॉलर को भी थोड़ा छूट होना चाहिए, जब बैट्समन को इतनी छूट हैं सारी किर्केट में, तो थोड़ा बॉलर का भी तो आपका टेलेंट है आपके पास, आप डालिएगा, लेकिन अगर बॉल लीगल नहीं है, तब मैं यह कहूँगा कि दुबारा इसको नहीं डालना चाहिए, आप क्या मंगतें, क्या होना चाहिए, देखिए ये एक चर्चा का विशह है, और इस विशह को खाली मेरे कहने स या कुछ शायद नहीं हो पाएगा, जब तक सारे बड़े क्रिकेटर इसके उपर चर्चा ना करें, तब इसके उपर सॉलूशन निकल गयाएगा, और मेरे ख्याल से थोड़ा सा में बेट करना चाहिए इसके लिए, जी चैपल साब का पहला है, उससे पहले इंसिडेंट च उसमें कोई डेड़ बॉल करानी दिया गया था इसको, तो उसके हिसाफ से तो ये बॉल लीगल है, एक रूल है ये क्रिकेट में कि आपको एक ही एक्शन से 6-6 बॉल डालनी पड़ेंगी, तो उस नियम के तहत तो ये फिर बॉल जाज नहीं है, उससे हिसाफ से तो ये जाख से नहीं करेंगे, लेकिन अगर पॉसिबिल्टी है इसमें, वो डेड़ बॉल ना हो, तो आम तो यही चाहेंगे, डेड़ बॉल ना हो, बाकि तो उनके जो नियम हो उसके उसको हम कुछ उसको उटानी सकते, नहीं तो मिलने चाहिए, मेरा वी बीचारीय है, मिलने चा खाल जो